नाकपु से यवत माल्कियो तेज रफतार जा रही कार के चालक ने ट्रक को पीछे से जोधा टक्कर मार दी इस भीशन दुरगटना में दो की घटनस्तल परी मौत हो गई जबकि दो गंभी रुप से घायल है इस टक्कर में कार के आगे का हिस्सा पूरी तरह से चकना चुरो गया हासर राष्ट्य महामार्क 361 पर स्थीत केलजर के फ्लाई ओवर पर शाम साड़े साथ बजे के करीब घटा प्राप्त जानकरी के अनुसार यवतमाल निवासी अक्षे का जानन सरदार के मालकियत की कार क्रमांक MH31 बी वी 95 सत्यानों से चार वेक्ती बुध्वा सुबा नाकपुर गए थे देशाम नाकपुर से यवतमाल की और लोट रहे थे केलजर समीब के फ्लाई ओवर पर ट्रक कार के आगे था ट्रक रमांक MH40 BL-1942 को ओवर टेक करने के चकर में तेज रफतार गाड़ी से चालक का संतुलन भिगरने के कारण कार ट्रक से पीछे से भीड़ी मृतकों को निकालना भी कटिन हो गया था पुलिस ने भारी मशकत के बाद शवो को बहा निकाला मृतकों के नाम यवतमाल के वेडगाउ निवासी गजानन सरदार उम्रपचास वर्ष वर्ष चालक आदेश्वर खुनकर बताए गए है जबकि घायलों के नाम कलम तैसिल के पिपल गाउ निवासी सुनिल श्रावन जोटे उम्रपचालिस वर्ष और अतुल देविदाज घोडे उम्रपचास वर्ष बताए गए है एक घायलों के हालत चिंदा जनक है